हे गाइस, ये है iQOO 7 का बॉक्स और ये वीडियो शूट हो रही है iQOO 7 के फ्रंट कैमरा से, ताकि आपको एक पता चल सके कि अगर आप ब्लॉगिंग वगैरह करना चाहते हो तो इसके फ्रंट कैमरा से कैसे हो सकती है और वॉइस इसकी कैसी आती है, कितनी अच्छी आती है। एंड हाँ, आज का जो मुद्दा है वो है iQOO 7 का नया अपडेट। उसके बारे में हम बात करेंगे, क्या नए फीचर्स हैं, क्या कुछ आया है अपडेट के अंदर और क्या चीज़ें सुधर गई हैं। एंड ऑल्सो आपके लिए एक छोटा सा काम है, ये वीडियो स्पॉन्सर की गई है यूट्यूब के बेल बटन के द्वारा। तो हाँ, वीडियो को लाइक करें, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर से दबा देना। एंड चलो अभी बात करते हैं अपडेट के बारे में।
सो गाइस, ये रहा iQOO 7 मेरे पास एंड चलिए अभी मैं आपको अपडेट दिखा देता हूँ। तो देखिए ये है funtouch OS जो कि लास्ट अभी अपडेट हुआ था, करंट वर्जन ये वाला चल रहा है, आप देख सकते हो। और यहाँ पर आया क्या था वो मैं आपको दिखा देता हूँ, ये यहाँ पे आप पढ़ सकते हो आराम से। और इस अपडेट में लिखा हुआ है सबसे पहली चीज़ कि आपको थोड़ी सी इंप्रूव्ड सिस्टम स्टेबिलिटी देखने को मिलेगी। एंड इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ क्या चेंजेस आए हैं, मैंने जो नोट किए। एंड साथ में यहाँ पे सिस्टम जो है ना वो अपडेट कर दिया गया है, गूगल सिक्योरिटी पैच जो है वो नया डाल दिया गया है, यानी कि जून का आ गया है, तो नया सिक्योरिटी पैच हो गया है, यानी कि आपका फोन जो है वो और सिक्योर्ड हो गया है गूगल की तरफ से, जो कि अच्छी बात है। एंड यहाँ पे ओकेजनल इश्यूज आते थे स्क्रीन फ्लिकरिंग के, वो इन्होंने ठीक कर दिए, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और ऑल्सो यहाँ पे ना गेम मोड में ना वाइब्रेशंस जो आती है ना, हैप्टिक फीडबैक, वो यहाँ पे इंप्रूव किया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। चलो मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ कि क्या चेंजेस हमें देखने को मिल रहे हैं। तो गाइस सामने आप देख सकते हो यहाँ पे एंड्रॉइड सिक्योरिटी अपडेट पे लिखा हुआ है जून 1, 2021, तो बहुत अच्छी बात है, iQOO यहाँ पे अपडेट दे रहा है और आपको लेटेस्ट सिक्योरिटी अपडेट दे दिया इन्होंने, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। एंड funtouch OS 11.1 global के ऊपर ये चल रही है और मैं सही बोल सकता हूँ यार, OS बहुत ही बढ़िया है और फोन मेरा काफी ज्यादा स्टेबल है। अब इन्होंने कहा इंप्रूवमेंट हो गई है स्टेबिलिटी में, तो मेरे को पहले भी कोई खास इशू नहीं था इस फोन के साथ, मेरे को आज तक कोई UI में लैग वगैरह देखने को नहीं मिला, जो कि मैं कहूँ यार सिस्टम स्टेबिलिटी अच्छी नहीं थी या कुछ। बट एक चीज़ मैंने नोट की थी कुछ दिन से कि यहाँ पे जब मैं कैमरा ऐप खोलता था तो क्रैश हो जाता था, बट अभी इस अपडेट के बाद यहाँ पे मैंने कैमरा ऐप को ना क्रैश होते हुए कभी नहीं देखा है। So that's a good point. यहाँ पे कैमरा ऐप काफ़ी स्टेबल हो गया है एंड बहुत अच्छे से फोटोज एंड वीडियोस को मैं रिकॉर्ड कर पाता हूँ, जो कि बहुत अच्छी बात है। बाकी यार अपडेट के अंदर जैसे कि फ्लिकरिंग के बारे में बताया गया है वो मैं टेस्ट कर लूंगा। और यहाँ पे एक चीज़ और की जो गेम में वाइब्रेशंस के बारे में बात करते हैं वो काफ़ी इंप्रूव हुई है, मैंने गेम खेल के देख लिया है, तो काफ़ी अच्छी चीज़ है। एंड हाँ, क्या ये अपडेट करना चाहिए, तो डेफिनेटली आपको ये अपडेट कर लेना चाहिए। ये छोटी सी वीडियो थी बताने के लिए क्या चीज़ें नहीं आई है क्या नहीं। और अगर आपके पास अभी तक ये अपडेट नहीं आया है तो टेंशन लेने की बात नहीं है, अपडेट आ जाएगा बस एक आध दिन में आपके पास, मेरे पास आ गया है तो आपके पास क्यों नहीं आएगा, है ना। सो हाँ, अभी के लिए इतना ही गाइस। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर मेरे को कुछ नए चेंजेस वगैरह देखने को मिलते हैं या कुछ बग्स वगैरह देखने को मिलेंगे तो मैं आपको जरूर से बता दूंगा। बाकी अभी के लिए इतना ही गया, ख्याल रखो अपना और अपने चैनल वाले को। Keep smiling always, take care guys. Video को लाइक जरूर से करके जाना। Bye bye.